हेलो जी, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और इसी आशा के साथ करते हैं अपने व्लॉग की शुरुआत। आज है ना सुबह सुबह पिताजी ने चार किलो मूली ले ली है, ये बहुत बड़ी बड़ी मूलियाँ है और मुझे है ना काफ़ी टाइम लग जाना। आज सुबह सुबह पिताजी ने काम दे दिया कि मूली का अचार डालो, मूली की सब्ज़ी बना लो, मूली के पराठे। तो ये सारी की सारी चीज़ें मूली की ही बनेगी आज जितनी भी है। तो पहले तो अचार के लिए काट लेती हूँ और अंशी कह रही चाची जी मैं भी कटवाऊंगी, तो वो भी आकर के बैठ रही थी, कह रही थी। मैंने कहा बेटा ठीक है आप भी कटवा लो और वो आ जाएगी थोड़ी देर बाद। तो ये देखिए यहाँ पे पैर हिला रही थी वो। और वाणिका जो है मम्मी के पास सो रही है और जो दीदी है वे कह रही थी कि चलो मैं झाड़ू पोछा कर लेती हूँ और तब तक ये मूली काट लो। तो मूली काटने के बाद में ये सारी की सारी हमने मूली में अंशी छील छील करके दे रही थी मुझे और मैं कटिंग कर रही थी इनकी, और मैं एक आधी जो बीच में है वो कटिंग भी कर लेती थी। मम्मी ये कह रही थी कि बारीक बारीक मूली काटना, और मैं इसके है ना एक मूली के चार पीस करके और चार इधर से करके तो आठ पीस करके ऐसे काट रही हूँ। तो काफ़ी मोटी मोटी मूलियाँ है और इनको छीलने में भी बहुत टाइम लग रहा था और काटने में भी बहुत टाइम लग रहा था। और अभी है ना वानिका सो करके उठ गई है और मैं है ना मम्मी से बोल रही थी कि मम्मी ये तो बहुत सारी मूलियाँ हैं, इतनी सारी मूलियाँ कितनी देर में कटेंगी, जब तक तो बाहर का और बाकी के काम कैसे होंगे। तो कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है और अंशी तो मेरे साथ में लग गई है। तो अंशी को तो आज बनाने हैं मूली के पराठे और वो मुझे बोल रही थी कि चाची जी आज तो मूली के पराठे ही बनाएंगे और खाएंगे भी। और जो आज कन्नू है, कन्नू अपने स्कूल चला गया है और स्कूल जाने के बाद में वो है ना बहुत ज़्यादा जिद कर रहा था कि मुझे तो काजू लेनी है और काजू लेनी है। तो वो एरोप्लेन बना के यहाँ से तो जाता है और जैसे ही बाहर खड़ा होता है ना तो दुकान को देख करके उसका मन डोल जाता है। मन डोलने के बाद में वो कभी कुछ चीज़ मांगता है, कभी कुछ चीज़ मांगता है और वो दुकान की चीज़ें है ना उसकी बाहर की बंद हो रही है बिल्कुल। और उसके बाद में फिर भी उसको काजू तो दिलवा ही देते हैं और काजू से भी उसको प्रॉब्लम हो रही है। वो प्रॉब्लम मैं आपको बता देती हूँ कि क्या है, उसके टॉयलेट में जो है बहुत ज़्यादा खुजली रहती है और कीटाणु बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो उसको ये भी प्रॉब्लम है कान में, नाक में और गले में और अब सूजू में भी उसकी प्रॉब्लम हो ही गई है। तो प्लीज़ कोई सजेशन दीजिए कि उसकी सूसू को क्या करें, क्या उसको डॉक्टर के दिखाना चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए। वैसे तो हम सोच रहे हैं कि उसको ईएनटी को ही बताए उसकी प्रॉब्लम।
अंशी का मन कर रहा है आज मूली के पराठे बनाने का और इधर मूली काट ली है अचार के लिए। आज तो मूली की चीज़ बनेगी सारी की सारी, मूली की सब्जी, मूली के पराठे, मूली की अचार। तो आज तो मूली मूली हो गया, गार्डन गार्डन हो गया। और इधर कन्नू के पापा वेट कर रहे हैं अपने नाश्ते की। नाश्ता मैंने तैयार कर दिया है। नाश्ते में आज बनेंगे आपके लिए फिर से चिल्ला। और इधर मैंने तैयार कर दिया है यहाँ पे चिल्ला। ये देखिए भारी भरकम चिल्ला, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा पतला पतला सा बनाया है इसकी वजह से। और एक तो मम्मी ने ले लिया है, वो मम्मी ये कह रही थी आज कितने दिनों बाद का, मम्मी ने सुबह के टाइम कि एक चिल्ला मेरे लिए भी बनाना। तो अभी तवा साफ हो गया, इस पर फैलाएंगे चिल्ला।
ये देखिए, बस सबने नाश्ता कर लिया है और खाना वाना भी खा लिया है। कन्नू के पापा तो पराठे लेकर के गए हैं, डबल के पराठे लेकर के गए हैं। रात की सब्ज़ी रखी थी और मैंने उसी के पराठे बना करके उनको दे दिए हैं। वो वो जो है आलू गाजर की सब्ज़ी थी और उसके डबल पराठे उनको बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अंशी ने बनाए हैं मूली के पराठे, पिताजी खा रहे हैं, मम्मी भी खा रही है और सबके सबके जो बर्तन है ये इधर रख दिए हैं और जो दीदी है वो पोछा लगा रही है। पोछा इन्होंने इस साइड लगा दिया है और मुझे तो अभी साफ़ सफ़ाई करनी है कमरे की, इधर उधर की, और मैं थोड़ी देर बाद लगाऊँगी। तो अभी वे मुझे बोल रही थी कि सबसे पहले आ और वानिका को दूध पिला दे, तो मैं बर्तन छोड़ करके एक बार वानिका को दूध भी पिलाने के लिए गई थी और फिर उसको नहाई नहाई भी करानी है क्योंकि दिन बहुत अच्छा हो रहा है और दिन के साथ साथ ही हम डिसाइड करते हैं कि वानिका को नहलाना है या नहीं नहलाना है। जिस दिन हवा रहती है उस दिन एक दिन करके एक दिन छोड़ देते हैं और अगले दिन नहलाते हैं उसको। और वानिका आजकल बहुत सारी बातें बनाने लगी है, सभी को बहुत ही प्यारी लगने लगी है। उसकी बुआ जी का फ़ोन आता है और ये कहती है कि मेरा मन कर रहा है कि वानिका को गोद में उठा करके और खिला लूँ। और मम्मी भी कह रही थी कि कब आओगे घर पे, तो मम्मी के भी पैरों में दर्द हो रहा है। हमें कोई कोई ये कहते हैं कि हमें जाना चाहिए और कोई ये कहते हैं कि हमें नहीं जाना चाहिए। वानिका भी छोटी है और कन्नू भी छोटा है। कन्नू बहुत ज़्यादा शरारतें करता है और किसी के बस में नहीं आता है घर पे। और यहाँ पे तो बच्चों के साथ में घुल मिल करके रह लेता है। बाहर से बच्चे खेलने के लिए आ जाते हैं, जो उसके क्लासमेट है ना, गाँव के ही है, और वे खेलने के लिए आ जाते हैं, तो वो सारा दिन यहाँ पे खेलता रहता है अब। और खेलने के साथ साथ में अब आर्यांश वेदांश के साथ में नहीं जाता है घर पे, घर से बाहर जाता है तो दुकान की दिखाई देती है और दुकान से बहुत सारी चीज़ें लेकर के आता है। तो इसीलिए अच्छा लगता है कि बच्चे घर पे ही आ जाते हैं और घर पे खेला खेल लेते हैं और फिर उनकी मम्मा आ जाती है उनको बुलाने के लिए, में चले जाते हैं और फिर ये भी अपना होमवर्क कर लेता है आराम से बैठ के। आजकल बहुत समझदार हो गया है और इसी समझदारी के साथ साथ भी अब अपना होमवर्क भी खुद से ही करता है। उसको जैसे जैसे समझाते हैं उसको टेंशन रहती है स्कूल से आने के बाद में, मम्मा होमवर्क मेरा कैसे होगा, बहुत सारा होमवर्क दे रखा है मैम ने, ए से जेड तक कैपिटल लेटर्स स्मॉल लेटर्स देते हैं। और यहाँ पे हमारी मूलियाँ जो सारी की सारी है कट गई थी और मैंने इसमें नमक डाल दिया था। नमक डालने के बाद में मम्मी बोल रही थी कि थोड़ी देर के लिए इन्हें छोड़ दो और थोड़ी देर छोड़ने के बाद में फिर इनको फैला देना। तो मैंने ये यहाँ पे फैला दी है और मैंने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। अब मुँह हाथ धो करके सुबह दोपहर के बाद में एक बार और कपड़े चेंज कर लेते हैं। और आज मैंने रेड वाली चुन्नी में है ना पिन डाल लगा रखा है क्योंकि बार बार फिसलती रहती है। और मम्मी ये कह रही थी कि एक बार अब तो इनका पानी निचड़ गया है, नीचे निकल गया है, तो अब इसको सारी इस पे जो है मैंने साड़ी का वो कवर बना रखा था और इस पर मैंने अच्छे से फैला दिया है। तो शाम तक कुछ ठीक हो जाएगी, फिर एक दो दिन के बाद हम इसको डालेंगे। अभी है ना कन्नू भी स्कूल से आ गया है, ये देखिए तीन बजे आता है और हाथ जोड़ करके सभी को नमस्ते कर रहा है। अब
हाथ में है सभी के लड्डू क्योंकि बाजी आई है। कन्नू के पापा कल शादी में गए थे ना, तो वहाँ से पन्नी में लड्डू और मटरी बहुत सारे आए, तो सबने घर ले लेके बैठ गए। और ये अचार हमारा सूख ही गया है। और जब तक मैं वानिका को ले करके अंदर लेट रही थी ना, तब तक मम्मी ने मैंने सारे के सारे कपड़े उतार दिए थे और मम्मी ने इनकी तय बना दी, ये देखो। और कन्नू को खाना वाना खिला दिया है और कपड़े भी चेंज कर दिए इसके।
कन्नू का लॉकडाउन लग गया।
और इधर वानिका मुझे बुला रही है और कह रही है ले लो मम्मी मुझे, अब बहुत देर हो गई, जब से भैया आए हैं जब से मुझे ऐसे ही छोड़ देती हो। हाँ आजा मैं ले लेती हूँ तुझे।
तो जी आज थोड़ा सा जल्दी आ गया हूँ ऑफिस से और आते ही देखा तो आज कन्नू मेरे पास मिलने नहीं आया है। आज उसने मुझसे वादा किया था कि पापा मुझे सरप्राइज़ नहीं चाहिएगा, तो फिर भी मैं उसके लिए कुछ खाने के लिए लेके आया हूँ, फल वगैरह लेके आया हूँ, सरप्राइज़ तो नहीं लेके आया हूँ। देखते हैं आज उसका रिएक्शन क्या होता है मेरे प्रति, कि वो मांगता है कि नहीं मांगता है। और देखते हैं किधर है, शायद इधर पढ़ाई कर रहा है।
और आपकी आपकी बाइक की आवाज सुनते ही है ना
और आते हुए मेरे साथ गोदाम तक गया था, पहले
है
एकदम निकल लिया मम्मी।
गोदाम में गया।
एक मिनट।
आपकी बाइक की आवाज सुनते ही है ना एकदम उठ करके चल दिया, मम्मी पापा आ गए। और आज मुझे सरप्राइज नहीं चाहिए क्योंकि आज मेरे पापा जल्दी आ गए हैं, दिन में ही आ गए हैं।
ओहो ओहो, चलो जी मैं आज जल्दी करके दिन में आया हूँ और सरप्राइज भी नहीं लेके आया, पर खाने के लिए को तो कुछ लेके आया ही हूँ, है ना।
आप है ना, आप सरप्राइज लाओ या ना लाओ, लेकिन इसको है ना जल्दी आ जाया करो आप, ये हमेशा यही कहता है।
हम्म, करा हाँ हाँ ठीक है जी, ठीक है, पक्का प्रॉमिस,
पक्का प्रॉमिस।
पक्का है?
रोज नहीं लाना, रोज नहीं लाना
अच्छा रोज नहीं लाना, कभी कभी लाना है।
ना।
ठीक है सर, आपकी बात याद है।
और तो कहाँ गया था आज घूमने?
मैं क्रीम आवा के
चूरन खाने गया था दुकान पे? बच्चे
ना
लेकिन है ना
वो नहीं खाते, गंदी चीज होती है।
ना चूड़ा नहीं खाया उसमें केक क्या आवा क्रीम।
और केक की क्रीम खावे और ये लड्डू खा रहे हो?
केक की क्रीम भी नहीं खानी है, डॉक्टर ने मना किया है आपको, ठीक है। लड्डू तो खा सकते हो आप, लड्डू खा सकते हो,
लड्डू तो खा सकते हो और खिला भी सकते हो।
ठीक है। और ये देखिए कितना सुंदर होमवर्क किया है,
बाबा फ्रूट का लाए।
फ्रूट क्या लाए? फ्रूट नहीं मिले आज तेरे यार लाने के लिए कुछ भी। हाँ बताओ, सुंदर कितना सुंदर होमवर्क किया है।
देखो कितना सुंदर होमवर्क किया है।
पापा फ्रूट
हाँ फ्रूट में लाया हूँ तुम्हारे लिए और माँ के लिए चीकू,
चिकन बाबा
क्योंकि माँ को चीकू बहुत पसंद है। और कन्नू को कैसे पसंद है? कन्नू को एप्पल पसंद है, तो एप्पल तो नहीं लाया पर आज चीकू लेके आया हूँ।
और
हाँ हाँ
और आपको एक बात बताऊं मैं, मैं है ना
ठीक है चीकू मैं।
हाँ
यहाँ पे अकेले के लिए इस कमरे में इसलिए लाई थी कि इस, इस कमरे में एकांत है, और मैं जिस तरीके से गाइड करती हूँ ना, कन्नू का ध्यान इधर उधर नहीं जाता बिल्कुल भी।
अच्छा
वानिका को भी उधर, उधर छोड़ी आई थी, मम्मी को भी उधर छोड़ी आई थी, देखा पीछे पीछे आ गए।
हाँ, पर वाने का और मम्मी पीछे पीछे आ गए होंगे
<laughs>
क्योंकि इनका अकेले का जी नहीं लगा।
ए माँ किलो का जिन्ना।
और वानिका फिर से शांत शांत चुपचाप लेट के सब देख रही है है ना? इधर क्यों बन रही है गैस?
अभी अभी दवाई दी है आपकी बिटिया को।
मैं खाने ठीक हूँ।
है? मम्मी की वजह से बनती है, मम्मी कुछ खाती होगी गलत सलत, है ना? गैस वाली चीज खाती होगी मम्मी, है ना?
अब मैंने तो खिचड़ी खाई अब थोड़ी सी।
तभी तो गैस बनी है।
की खानी थोड़ी देर, थोड़े दिनों के लिए चल की चीज़ें खानी छोड़ दी, थोड़े दिनों में फिर खाऊंगा।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है,
चल ठीक हो जाऊंगा। ठीक है? हाँ, और जब ठीक, ठीक हो, जब ठीक हो जाऊंगा ना, जब ला, ला के लो चाय की चीजें।
अभी देखो, ठीक है कन्नू के पापा देखो इधर देखो, सबसे हार्ड वर्ड ई बनाना, छोटा ई और बड़ा ई बनाना नहीं आता इससे, और बनाना है सिखाना भी है इसको आज, आज सिखाऊंगी मैं।
ठीक है। हाँ आता आता ही नहीं इससे। अच्छा
और स्मॉल लेटर में ए टू जेड और कैपिटल लेटर में ए टू जेड करने हैं, ए से जेड तक। तो बहुत सारा होमवर्क है, और प्लीज इसको थोड़ी देर खिलाओ, मतलब इधर उधर खिलाओ, और फिर आके थोड़ा होमवर्क आप कराओ।
वो भी सिखाओ।
इसका hindi का तो करा दो आप, और इंग्लिश का मैं देख लूंगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे वानिका खेल रही है दादी माँ के साथ में अपनी, और कन्नू के पापा पी रहे हैं चाय। अभी अभी बना करके लाई हूँ मैं, अभी भी लीजिए ये कह रहे हैं। और मैंने तो पी लिया, सभी ने पी लिया। आज आई है भाजी, हम्म, कन्यादान दे करके आए थे, वहां से आए हैं बहुत सारे लड्डू मठड़िया। अभी शाम का समय हो गया है, शाम के टाइम सभी खाना खाते हैं, तो अभी मैं खाना बना बना कर दे रही हूँ, और अंशी है ना लगा लगा करके दे रही है सभी को। तो बस यही है हमारा व्लॉग आज का। और आज मैंने बनाई है आलू और मूली की भुर्जी, इसमें मैंने डाली है आज मिर्ची भी डाल दिया आज तो मैंने, और आलू भी डाले हैं।
माँ पिताजी नहीं लेने के।
तो आप कन्नू के पापा के लेंगे, कन्नू के पापा को दिखाएंगे आपको अपनी थाली की क्या क्या दिया है थाली में। चलिए जी,
उधर वो भी बना रही है खाना, और बनाते बनाते इधर माँ और पिताजी जी दोनों साथ साथ खा रहे हैं खाना आज तो भाई। और इधर मम्मी इसलिए आई है क्योंकि उधर कन्नू ने ना फ़ोन चलाना शुरू कर दिया था, और फ़ोन चलाने से वानिका उठ जाती है, तो वानिका को फिर दिक्कत होती है। तो पिताजी कैसी बनी है आज भुर्जी?
बढ़िया बन रही।
बढ़िया बन रही है। तो ये पिताजी की फेवरेट चीज़ होती है ऐसी ऐसी मूली की भुर्जी, सरसों का साग, है ना, जो पुराने पुराने चीज़ें हैं। अच्छा, और आज दोपहर में बनाया था अंशी ने राजमा की सब्जी, वो कैसी लगी है वो भी खा के देखें, क्योंकि मेरे लिए रख ली है आज इसने बना के बचा के। पिछली बार तो मेरे लिए छोड़ी नहीं थी, सब खा गए थे, फिनिश कर गए थे, पर इस बार अंशी ने रख रखी है, चटपटी बनाई है बढ़िया वाली।
चटपटी।
तो चलिए जी खैर अंशी की राजमा की सब्जी भी चेक करेंगे। और अंशी राजमा बनाना सीख रही है, और ये खाना लेके आ गई है मेरे लिए, और भुर्जी भी ले आई है और राजमा की सब्जी भी ले आई है। तो चलिए जी खैर रखते हैं और खा लेते हैं। तो वैसे अंशी को मैं पहले बता देता हूँ, अंशी ने अच्छी खाना बनाया होगा, क्योंकि अंशी मन से खाना बना रही है तो अच्छा ही बनाया है।
अब मुझे खाना है खाना, और इसी के साथ कन्नू को खिलाना है, और इसी के साथ कर देते अपनी वीडियो का यहीं पर एंड, और मिलते हैं आपको अपने अगले व्लॉग में। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा। अगर हमारा व्लॉग आपको अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। धन्यवाद, शुभ रात्रि।